हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो कि अभी रिसेंटली एचपीएससी ने इशू करी है regarding the conduct of HCS 2018 examination. तो बताया गया है हमें कि जो एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट होने वाला है और उसके रिगार्डिंग कुछ शेड्यूल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें और साथ ही साथ एडमिट कार्ड से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें इस अनाउंसमेंट में कही गई हैं। तो आइए जल्दी से उन बातों को हम जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी रिसेंटली एक अनाउंसमेंट आई है एचपीएससी की और उसमें बताया गया regarding the conduct of preliminary examination. तो जैसा कि हमें पता है कि जो हमारा प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है वो 31 मार्च 2019 यानी कि संडे को कंडक्ट कराया जाएगा। तो उसके रिगार्डिंग बताया गया कि जो एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा ये कंडक्ट कराया जाएगा in the different cities of Haryana along with Chandigarh. तो चंडीगढ़ और हरियाणा की डिफरेंट सिटीज में इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराया जाएगा। और ये भी बताया गया कि इसे दो सेशंस में कंडक्ट कराएँगे। मॉर्निंग सेशन होगा हमारा 10 AM to 12 नून और इवनिंग सेशन होगा हमारा 3 PM to 5 PM। तो ये यहाँ पे इन्होंने बताया। साथ ही इस नोटिफिकेशन में एडमिट कार्ड्स के रिगार्डिंग भी हमें जो है इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। तो बताया गया कि जो एडमिट कार्ड्स होंगे इस एग्जामिनेशन के लिए वो हमें अवेलेबल हो जाएँगे फ्रॉम सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च 2019 और उसे हमें डाउनलोड करना है तो हम डाउनलोड कर सकते हैं कमीशन की वेबसाइट कौन सी है, H P S C dot G O V dot in. तो आप इस वेबसाइट से आप एडमिट कार्ड्स को डाउनलोड कर सकेंगे। बताया गया कि एडमिट कार्ड्स को हम कैंडिडेट्स को सेपरेटली नहीं भेजेंगे, तो आपको कोई बाय पोस्ट या फिर बाय मेल आपको एडमिट कार्ड अलग से नहीं आने वाला, आपको अपना एडमिट कार्ड एचपीएससी की वेबसाइट से ही डाउनलोड करना है। और ये भी बताया गया कि अगर आपके एडमिट कार्ड में कोई एरर है जिसे आपको ठीक करवाना है तो आप उस एरर के जो कंटेक्स्ट में कमीशन के ऑफिस में बात कर सकते हैं, या तो खुद इन पर्सन जा सकते हैं, या फिर टेलीफोन नंबर, टेलीफोन नंबर उन्होंने दिया है यहाँ पे zero one seven two two five eight five eight zero five, इस नंबर के थ्रू आप जो है वो करेक्शंस करवा सकते हैं। और करेक्शंस की डेट बताई है twenty six March of 2019। तो अगर आपको कोई करेक्शन करवानी है तो आप इसी डेट तक करवा सकते हैं। इसके बाद लिखा गया है कि कोई करेक्शंस नहीं करी जाएँगी। और इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि हमें जो एडमिट कार्ड है उसे प्रिंट आउट लेना है और प्रिंट आउट के रिगार्डिंग बताया गया कि हमें ए फोर साइज पेपर पे, जो हमारा नॉर्मल प्रिंटर का साइज का पेपर होता है, उस पेपर पे हमें इसका जो प्रिंट आउट है वो लेना है, हमें छोटे पेपर पे प्रिंट आउट नहीं लेना। ये इसलिए बताया गया ताकि जो हमारी फोटोज हैं और जो भी अदर पर्टिकुलर्स हैं वो क्लियरली हमें दिख सकें और क्लियरली जो वेरीफाई करना होगा वहां पे ऑफिशियल्स को वो उसे वेरीफाई कर सकें। लिखा गया कि अगर आपका एडमिट कार्ड जो है उसका साइज छोटा है और उसमें फोटोज या सिग्नेचर्स क्लियरली विजिबल नहीं है तो आपको एग्जामिनेशन सेंटर में एंटर करने से जो है वो रोका जा सकता है, आपको अलाउ नहीं करेंगे एग्जामिनेशन सेंटर में बैठना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी एडमिट कार्ड से रिलेटेड।
तो फ्रेंड्स, जो अब HCS का एग्जामिनेशन है बहुत ही पास है हमारे 31 मार्च 2019 को। और इस कंटेक्स्ट में मैं आपको बता दूं कि अगर आपको हरियाणा पोर्शन के रिगार्डिंग कोई डिफिकल्टी है तो आपके लिए जो है उस पोर्शन को आसान बनाने के लिए हमारे पास एक स्पेशल कोर्स है, Haryana special course for HCS 2018। तो इस कोर्स के अंदर हमने हरियाणा की कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज की है। तो हरियाणा की कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज हमारे लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि HCS 2011 में हरियाणा पोर्शन से 10 क्वेश्चंस पूछे गए, 2014 में 20 पूछे गए और अब भी एक्सपेक्टेड है कि 15 टू 20 क्वेश्चंस तो इसमें से पूछे ही जाएंगे। तो एक एक मार्क हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है कि क्वेश्चन को ठीक करना बहुत जरूरी है हमारे लिए, और इसलिए हम हरियाणा पोर्शन को तो यहाँ पे बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते। तो हरियाणा का कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स हम आपके लिए लाए हैं, जिसमें आपको हरियाणा की पूरी जानकारी मिलेगी, polity, economy, culture, geography, economic survey, Haryana का बजट, हरियाणा के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, हरियाणा से रिलेटेड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पूरे साल के आपको मिलेंगे, और साथ ही साथ जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है हरियाणा के उन्हें भी रेलेवेंट प्लेसेस पर डिस्कस किया जाएगा। तो इस कोर्स के अंदर हम सारा जो हरियाणा का पोर्शन है वो कवर अप करेंगे और कोर्स ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। सारी वीडियोस जो है वो हमारी वेबसाइट पे ऑलमोस्ट डल चुकी हैं। कुछ करंट अफेयर्स हम साथ साथ अपडेट कर रहे हैं और आप जो है पुरानी जो भी वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं उन सबका एक्सेस ले सकते हैं। अब कोर्स को बाय करके जो कोर्स का प्राइस है उसे बहुत ज्यादा रिड्यूस कर दिया है हमने और इस कोर्स को आप 1250 पे परचेज कर सकते हैं। तो आपके लिए फ्लैट रेट है 1250 जिसपे आप परचेज कर सकते हैं। और कोर्स को एक्सेस करना भी बहुत ही आसान होगा। आप अपने कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल कैसे भी इस कोर्स को कहीं भी जो है इजीली एक्सेस कर पाएंगे, केवल आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है। तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो आपको सिंपली हमारी वेबसाइट www.edutap.co.in पर विजिट करना है। वहां पे आप HCS 2018 का जो कोर्स है उस पर क्लिक करके आप बाय नाउ पे क्लिक करके इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। Thank you friends.